तो फ्रेंड्स, आज की वैकेंसी आई हुई है जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए, civil इंजीनियर्स वालों के लिए और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स वालों के लिए। और ये निकाला गया है आपका PGIMER यानी कि post graduate institute of medical education and research Chandigarh में। आप लोग ये देख के ये मत सोचना कि ये मेडिकल का कुछ वैसा कुछ रिक्रूटमेंट है, नहीं। यहाँ पे इन लोग के क्वार्टर बनाने के लिए और भी बहुत सारे बिल्डिंग्स वगैरह इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए इन्हें civil इंजीनियर्स और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स की जरूरत है। तो उसी के लिए ये पोस्ट पूरी तरीके से आपके कोर फील्ड से ही रिलेटेड है। तो आप लोग इस नोटिफिकेशन को पूरा जरूर देखिएगा। सिलेक्शन होने पे आपका यहाँ पे 35,400 से स्टार्टिंग सैलरी आपकी रहने वाली है और इसके ऊपर आपका पर्क्स एंड बेनिफिट्स रहने वाला है। डेजिग्नेशन आपको जूनियर इंजीनियर का मिलने वाला है। डिप्लोमा इंजीनियर, बीई, बीटेक तीनों ही यहाँ पे एलिजिबल है, तीनों ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी आपका इंटरव्यू यहाँ पे नहीं होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा रिटर्न का, उसी पे आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे हो जाने वाला है। तो यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से सभी अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा नहीं गया है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, जिसमें मैं आपको पूरा paper pattern, qualification, selection process, apply कहाँ से करना है, कैसे करना है, सारा चीज पूरे डिटेल में समझा दूंगा आप लोग को। और वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, दूसरों की हेल्प होगी, कहीं ना कहीं मेरी भी हेल्प होगी। और इस चैनल पे अगर आप न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं everyday civil, electrical, mechanical engineering से रिलेटेड प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन आप लोग के लिए लाता रहता हूँ। और मुझे मेरे चैनल Telegram पे आप फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बिजी होने के कारण इस चैनल पे पर डे एक ही वीडियो ला पाता हूँ। और बाकी के जितने भी रिक्रूटमेंट रहते हैं या इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन रहते हैं या civil engineering से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर कुछ भी रहा, इंटरव्यू के कुछ भी, वो सारे मैं Telegram ग्रुप में आप लोग के लिए शेयर कर देता हूं। तो वहां पे आप लोग मुझसे जुड़े जरूर रहिएगा। किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाइएगा तो आपको लिंक मिल जाएगा मेरे Telegram से आपको जुड़ने का, तो वहां पे मुझे आप फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये है post graduate institute of medical education and research Chandigarh का Official Website. आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारा लिंक ऑफिशियल मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे आप इस Official Website पे आते हो, आपको यहाँ पे देखिए रिक्रूटमेंट लिखा हुआ मिल जाता है, आपको इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे जितने भी उनके रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है वो सारे आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए न्यू में आपको यहाँ पे दिख जाएगा online applications from Indian nationals, यानी कि ऑल ओवर इंडिया से सभी अप्लाई कर सकते हैं। और ये परमानेंट जॉब है, रेगुलर बेसिस पे जॉब है ये आपका, कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे ये जॉब नहीं है, ठीक है। तो जूनियर इंजीनियर civil और जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल वालों के लिए ये है। तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आप देखो क्लिक here for notice और क्लिक here for guidelines. तो आपको क्लिक here for guidelines पे क्लिक करना है, इससे आपके सामने पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पे खोल के सामने आ जाएगा। तो ये है वो नोटिफिकेशन, मैंने पहले से यहाँ पे खोल के सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मार्कआउट करके रख लिया है।
तो चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स को अगर हम लोग यहाँ पे देख ले तो इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो होने वाला है वो स्टार्ट होने का जो डेट है वो 9 अप्रैल 2021 है। 9 अप्रैल 2021 से ऑनलाइन एप्लीकेशन को भरने का स्टार्ट हो गया है इनके Official Website पे। और इसके लिए जो लास्ट डेट रखा गया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन या ऑनलाइन एप्लीकेशन को सबमिट करने का जो लास्ट डेट है, जो क्लोजिंग डेट है, वो है आपका 8 मई 2021, ठीक है। तो इस डेट तक आप लोग यहाँ पे भर दीजिएगा अगर आप लोग यहाँ पे भरना चाहते हो, अगर इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो। चलिए वैकेंसी के बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो नेम ऑफ पोस्ट की बात करें यहाँ पे तो जूनियर इंजीनियर civil और जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, ये पोस्ट कोड आपका दिया हुआ है जो ध्यान रखिएगा। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो जूनियर इंजीनियर civil वालों के लिए तीन पोस्ट है और जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल वालों के लिए पे चार सीट है। तो टोटल सेवन वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो name of post junior engineer civil वालों के लिए अगर पे स्केल की बात करें हम लोग यहाँ पे तो आपका सैलरी यहाँ पे लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग मिनिमम थर्टी फाइव रहने वाला है। एज लिमिट की बात करें यहाँ पे तो मिनिमम 18 और मैक्सिमम 30 इयर्स। क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पे तो आपका डिग्री है अगर civil engineering ब्रांच में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, और अगर आपका तीन साल का डिप्लोमा भी किया हुआ है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। समझ में आ गया? तो डिप्लोमा और डिग्री वाले दोनों ही यहाँ पे एलिजिबल है, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी सेम पूरा चीज रखा गया है। सैलरी आपकी thirty five thousand four hundred, age criteria अठारह से तीस साल तक, और क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री और डिप्लोमा दोनों ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं हम लोग यहाँ पे सिलेबस और एग्जामिनेशन के प्रोसीजर के बारे में, सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो यहाँ पे आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, सीबीटी टेस्ट, ठीक है, और इसी के बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाने वाला है। कोई भी इंटरव्यू कंडक्ट नहीं किया जाएगा, ये भी यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया हुआ है। तो, तो टोटल यहाँ पे क्वेश्चंस की बात करें तो टोटल यहाँ पे एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस रहने वाले हैं और 100 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। आपको वक्त मिलेगा यहाँ पे 100 मिनट्स का, और टोटल पेपर का जो नंबर है वो आपका 100 मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। तो 100 मार्क्स है, 100 मिनट्स मिलेगा, 100 एमसीक्यू रहने वाले हैं। और इसके जो आपका पेपर पैटर्न रहने वाला है वो आपका इंग्लिश में रहने वाला है, वो यहाँ पे बोल दिया गया है। और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है 0.25 का, यानी कि चार आपका रॉन्ग होगा तो एक करेक्ट वाला भी रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए कुछ परसेंटेज रखा गया है। जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पे 40% है और ओबीसी वालों के लिए यहाँ पे 35% है, ये यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि यहाँ पे कोई भी इंटरव्यू कंडक्ट नहीं किया जाएगा, डायरेक्ट सीबीटी से ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। अब बात करें यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर की, तो जो आपका रिटन एग्जाम होने वाला है उसके लिए ये ये सिटीज है। आप जब एग्जामिनेशन फॉर्म को भरोगे तो आपको ये सारे सिटीज को सिलेक्शन करने का मौका मिलेगा, इसी को सिलेक्ट करके आप वहीं पे एग्जाम देने के लिए आपको जाना पड़ेगा। तो नेम ऑफ सिटीज की बात करें तो अंबाला, अमृतसर, भटिंडा, बेंगलुरु, चंडीगढ़, मोहाली, दिल्ली एनसीआर, हमीरपुर, जयपुर, जालंधर, जोधपुर, कोलकाता, तिरुवनंतपुरम, पटियाला, शिमला। ये वो सब सिटीज है जहाँ पे आप एग्जाम कंडक्ट किए जा सकते हैं। आपको इन्हीं में से सिलेक्शन करना है अपने एग्जामिनेशन सेंटर का। तो सिलेबस की बात करें तो आपका जो सब्जेक्टिव पेपर है, आपका जो civil engineering से रिलेटेड है तो civil engineering से रिलेटेड, इलेक्ट्रिकल है तो वहीं से आपका, वहीं से पूरा डिटेल जो क्वेश्चन है वहीं से आने वाला है। कोई भी रीजनिंग टाइप का ऐसा कुछ नहीं रहेगा, पूरा आपका आपके सब्जेक्ट से ही रहने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो एप्लीकेशन फीस यहाँ पे थोड़ा नहीं बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज रखा गया है। तो अगर आप लोग चाहते हो अप्लाई करना तो बहुत सोच समझ के कीजिएगा। अगर आप लोग यहाँ पे तैयारी किए हुए हो, कॉन्फिडेंट हो कि निकाल दोगे एग्जाम तो ही भरना, वरना ये पैसा वेस्ट हो जाएगा। तो बहुत सोच समझ के भरिएगा। और S C S T category की बात करें तो उनके लिए 800 प्लस ट्रांजैक्शन चार्जेस जो भी है वो रखा गया है। तो मिनिमम 800 तो आपको पे करना ही है, इसके ऊपर transaction charges. Same general OBC EWS वालों के लिए भी 1500 प्लस ट्रांजैक्शन चार्जेस। तो सोच समझ के फॉर्म को भरिएगा। मैं बार बार आप लोगों को बोल रहा हूँ, एग्जामिनेशन फीस बहुत ज्यादा है। अगर आप तैयार नहीं किए हो, जस्ट ऐसे ही भर दोगे तो आपका पैसा वेस्ट हो जाने वाला है यहाँ पे। तो सोच समझ के इसको जरूर भरिएगा आप लोग। तो चलिए अब देख लेते हैं कि आपको अप्लाई कहाँ से करना है। तो जैसे ही आप इनके Official Website पे आओगे, जहां से आपने ये नोटिफिकेशन को देखा था, उसी के नीचे में देखिए यहाँ पे click here for online application form लिखा हुआ है, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने ये पेज यहाँ पे खुल के आ जाएगा। आपको सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, खुद को रजिस्टर कर लीजिएगा। और जब रजिस्ट्रेशन आप कर लीजिएगा तब यहाँ पे देखिए आप नीचे देख पाओगे यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है। तो इस लॉगिन पे ऑप्शन पे क्लिक करके आपको जो यूजर आईडी और लॉगिन आईडी मिल जाता है और पासवर्ड अपना डाल के यहाँ पे लॉगिन कर लीजिएगा और सारा फॉर्म को यहाँ पे फिलअप आप कर सकते हो। तो बहुत ईजी प्रोसेस है, ज़्यादा दिक्कत आप लोग को नहीं होगी, भरिएगा दिक्कत नहीं होगी। कोई भी दिक्कत होगी तो आप कमेंट में से पूछ सकते हैं। तो I hope आप लोग को सारा चीज यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं everyday electrical, mechanical, civil engineering से रिलेटेड प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन आप लोग के लिए लाता रहता हूं। और मुझे मेरे Telegram चैनल पर फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत कुछ वहां पे डालता हूं और यहाँ पे पर डे एक ही वीडियो डाल पाता हूँ। आप लोग मुझे वहां पे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में फिर क्वेश्चन लेके आऊंगा आप लोग के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।